हलो मैं हूँ रेखा यादव और आप देख रहे हैं बोर्ड स्काई आज फिर मैं आप ते लिए कैसा DIY लेकर आई हूँ जो आपके कई तरह के स्किन प्रॉब्लम को चुटकियों में दूर करेगा आज की हमारे इस DIY में जो खास बात है वो है कैस्टर ओल कैस्टर ओल जिसे अरंडी का तेल भी कहते हैं या फिर कई जगह पर इसे रेडी का तेल भी कहा जाता है इसमें आंटी आक्सिदेंट और ओमेगा 3 फैटी एसिड जैसे अलिमेंट्स होते हैं जो हमारे पिमपल्स, डाग धब्डे, एंटी एजिंग, ड्राइनेस जैसे स्किन प्रॉब्लम को दूर करता है तो देर किस बात की? तो चलिए शुरू करते हैं अपना DIY कैस्टर ओल के साथ जो हम पहला DIY करने जा रहे हैं वो है पिमपल के लिए पिमपल जो लड़कियों में सबसे कॉमन प्रॉब्लम है, जैसे कि आप मुझे भी देख सकते हैं, मुझे भी है तो चलिए करते हैं अपना पहला DIY इसके लिए हमें चाहिए होगा कास्टर ओल और विटामिन E का कापसूल एक कटोरी लेते हैं इसमें एक चम्मच कास्टर ओल डालते हैं अब इसमें एक विटामिन E के कापसूल को मिला लेते हैं अब हम इसे अच्छी तरह आपस में मिक्स कर लेते हैं अब इस पेस्ट को हम अपने पिमपल पर अपलाई करते हैं कैस्टर ओल और विटामिन E कैपसूल के इस पेस्ट को आप हर रात सोने से पहले अपने पिम्पल वाले जगह पर लगाएं आपको दो ही हफते में इसका रिजल्ट देखने को मिल जाएगा ड्राइ स्किन के लिए भी कैस्टर ओल काफी अच्छा है अगर आपकी स्किन ड्राइ है तो इसके लिए भी आप कैस्टर ओल का यूज कर सकती हैं तो चलिए हम आपको बताते हैं कि किस तरह से आप कैस्टर ओल के यूज से अपनी ड्राइ स्किन को दूर कर सकती हैं ड्राइनेस को दूर करने के लिए हमें कास्टर ओयल के साथ साथ नारियल तेल भी चाहिए होगा तो इसके लिए हम एक चम्मच कास्टर ओयल लेंगे और एक चम्मच नारियल का तेल जब भी हम ड्राइनेस को दूर करने के लिए क्यास्टर ओयल का यूज करेंगे तो नारियल तेल और क्यास्टर ओयल दोनों बराबर मात्रा मिलेंगे अब इन दोनों को हम मिला लेते हैं अब कैस्टर होल और नारियल तेल के स्लेव को हम पूरे चहरे पर मसाज करते हुए अपलाई करेंगे इस तेल को हमें रात में अपलाई करना है और रात भर इसे ऐसे ही रहने देना है सुबा उठकर किसी माइड फेश वास से अपना चेहरा धोलीना है अगर आपकी स्किन बहुत जादा ड्राई है तो आप इसे दिन में दो बार भी अपलाई कर सकती है और आपको कुछ दिनों में ही इसका रिजल्ट देखने को मिलेगा आपकी स्किन नर्म और मुलायम हो जाएगी पिमपल और ड्राईनेस को दूर करने के साथ साथ कैस्टर ओल हमें इंस्टेंट ग्लो भी देता है तो चलिए बनाते हैं कैस्टर ओल से इंस्टेंट ग्लो वाला पैक इस ग्लो पैक के लिए हमें चाहिए हुगा कैस्टर ओल नीम्बू और हनी तो चलिए बनाते हैं पैक को एक चम्मच कैस्टर ओल लेंगे फिर इसमें कुछ भूंदे नीमू के निचोड़ लेंगे अब इसमें एक चम्मच हनी मिला लेंगे अब इन तीनों को हम आपस में अच्छी तरह मिला लेंगे तो चलिए अपलाई करते हैं अब इस पैक को हलके हाथों से मसाज करते हुए इस पैक को हम पूरे फेस पर लगाएंगे अब इस पैक को हम 15 से 20 मिनट के लिए ऐसी जोड़ देंगे 15 मिनट हो चुके हैं अब इस पैक को हम 2 मिनट के लिए मसाज करेंगे उसके बाद टीशू पेपर से पोच लेंगे अब इसे टीशू पेपर से पोच लेते हैं पोचने के बाद किसी माइल फेश्वास से हम अपना चेहरा धोलेंगे तो देख सकते हैं अब आप इस पैक का असर आप इसे हफते में दो बार यूज कर सकते हैं इसकी यूज से ना सिर्फ आपको इंस्टेंट लो मिलेगा बलकि आपके चेहरे के दाग धबबे भी दूर होंगे तो देखा आपने एक कैस्टर ओल हमारे कितने सारे स्किन प्रब्लम को दूर कर सकता है आई होप आपको यह वीडियो अच्छा लगा होगा ऐसे ही एजी और एफेक्टिव टिप्स बोल्ड स्काई आपके लिए लाता रहेगा और आप भी हमें लाइक और सब्सक्राइब करना नहीं भूलिए